सभी किसान भाई का YouTube channel Vijesh agriculture पर स्वागत है। जो किसान भाई मूंग की खेती करके अच्छा मुनाफा और उत्पादन लेना चाहते हैं, उनके लिए सबसे ज़रूरी और समझदारी की बात आती है तो वह मूंग के बीज का चुनाव। आज हम बात करेंगे मूंग की उन्नत और प्रमाणित बीज, जिसमें जो राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश की जलवायु और मिट्टी में अच्छा उत्पादन और चमक के साथ अच्छा भाव दिलाने में मदद करेगी। इन किस्मों के बारे में हम बात करेंगे। किसान भाई, अगर आप Vijesh Agriculture पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हम बात करेंगे मूंग की उन्नत किस्मों के बारे में, जिनका उत्पादन क्या रहता है और कितने दिनों में पककर तैयार हो जाती है। सबसे पहले हम बात करेंगे गिरनार बाईस जी बाईस moong variety के बारे में। गिरनार कंपनी का ये बीज सात शाखाओं वाली मानी जाती है, जो अच्छे उत्पादन के लिए लगाई जाती है। इस किस्म का दाना काफ़ी हरा और चमकीला मोटा होता है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश के किसानों की ये किस्म पहली पसंद बनी हुई है। गिरनार बाईस जी बाईस मूंग बीज का उत्पादन 12 से 15 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक देखा जाता है। ये किस्म 55 से पैंसठ दिनों में पककर तैयार हो जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे पूसा विशाल moong variety के बारे में। यह किस्म 60 से 70 दिनों में पककर तैयार हो जाती है। पाँच से छः कुंटल प्रति एकड़ तक का उत्पादन देती है। हेक्टेयर में बात करें तो 10 से 11 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक उपज ले सकते हैं। इस किस्म के बीज की बुआई का समय बसंत ऋतु में 12 से 28 मार्च, ग्रीष्मकालीन यानी गर्मी सीजन में 24 मार्च से 8 अप्रैल और खरीफ मौसम के लिए जुलाई से 9 अगस्त तक हम इसकी बुआई कर सकते हैं। इसके बाद हम अगली वैरायटी की बात करेंगे जिसका नाम है पूसा रत्ना। यह मूंग की वैरायटी 60 से पैंसठ दिनों में पककर तैयार हो जाती है। यह किस्म उत्तर प्रदेश राज्य में काफ़ी बोई जाती है। इस बीज किस्म से पाँच से छः कुंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन ले सकते हैं। बुआई का समय बसंत ऋतु के लिए फरवरी, मार्च और ग्रीष्म ऋतु के लिए 20 मार्च से 10 अप्रैल और खरीफ ऋतु में 15 जुलाई से 10 अगस्त तक बुआई कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे मूंग की ग्रीन गोल्ड वैरायटी के बारे में। इस वैरायटी में मूंग की फलियां काफ़ी संख्या में गुच्छेदार रूप में लगती है। बीज वजनदार और हरा चमकीला होता है, जो बाज़ार में अच्छा भाव दिलाने में मदद करता है। अधिक उपज के लिए यह किस्म तेरह से पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज देती है। इसके बाद हम बात करेंगे मूंग की अधिक पैदावार देने वाली किस्म एन एम सैंतालीस वैरायटी के बारे में। यह वैरायटी साठ से पैंसठ दिनों में पककर तैयार हो जाती है। यह किस्म पीला मोजेक, धब्बा, छाछिया रोग के प्रतिरोध है। इसके उत्पादन की बात करें तो 9 से 10 कुंटल प्रति एकड़ तक उपज प्राप्त कर सकते हैं। बीज दर की बात करें तो किसान भाई यदि बाज़ार से उन्नत बीज लाकर बुआई करते हैं तो बीज कंपनी के निर्देश अनुसार लिखित डेटा के अनुसार बुआई करना चाहिए। यदि घर से तैयार मूंग बीज की मात्रा एक एकड़ के लिए और 10 से 15 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमारे किसान भाई को बुआई करना चाहिए। किसान भाई, अगर आपको मूंग की उन्नत किस्मों के बारे में अगर जानकारी सही लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें।